दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। इस वीडियो में हम बात करेंगे Artificial Grass के बारे में। दोस्तों, फोम और फर्निशिंग की अपडेटेड इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। दोस्तों, आजकल Artificial Grass का ट्रेंड चल रहा है मार्केट के अंदर, बहुत ज़्यादा लोग इसको यूज़ करते हैं। उसका एक ही रीज़न है, पहले तो लोग यूज़ करते थे वो जो नेचुरल ग्रास आता है वो गार्डन के अंदर डालते थे, Balcony में रखते थे, मगर आजकल Artificial Grass का ट्रेंड चल रहा है। उसका एक ही रीज़न है कि इसको मेंटेन करना इजी रहता है, इसको कट वगैरह करना नहीं पड़ता, तो माली वगैरह रखना नहीं पड़ता है। घर के अंदर भी इसको आराम से आप डेकोरेशन के लिए भी घर के अंदर रख सकते हैं। गैलरी के अंदर भी इसको, घर की जो गैलरी होती है उसके अंदर भी इसका अच्छा खासा आजकल लोग यूज़ करते हैं। उसका एक ही रीज़न है, ईजी टू मेंटेन है, वेदर का इतना इफेक्ट नहीं पड़ता है। ये सभी रीज़न है जिसके कारण लोग इसको ज़्यादा प्रीफर्ड करते हैं नेचुरल ग्रास की कंपैरिजन में। और तो और आजकल लोग वॉल के ऊपर, घर के अंदर जो वॉल होती है उसके ऊपर भी इस तरीके का Artificial Grass लगाते हैं बेटर लुक के लिए। और Office के अंदर भी इसका बहुत ज़्यादा यूज़ होता है और पार्किंग एरियाज़ में भी इसका यूज़ होता है, क्योंकि इसके ऊपर वेदर का इफेक्ट नहीं होता है। अगर कार वगैरह भी इसके ऊपर से चल जाती है तो भी इसको ये डैमेज नहीं होता है। इसका जो भी ये ग्रास है वो निकलता नहीं है, अगर इसके ऊपर से कार भी चल जाए तो भी। तो इसका यूज़ पार्किंग में भी बहुत ज़्यादा होता है। दोस्तों, बेसिकली चार थिकनेस के अंदर Artificial Grass मार्केट के अंदर अवेलेबल रहता है। पहला होता है 25 mm का, इस तरीके का। इसका जो यान होता है वो 25 mm का होता है, इस तरीके का। दूसरा आता है 35 mm का, इस तरीके का। इसका जो यान है, जो Artificial Grass है, वो बड़ा वाला होता है 35 mm तक का। 25 mm और 35 mm ये दोनों जो थिकनेस है वो वॉल के ऊपर लगाने के लिए सबसे ज़्यादा यूज़ होती है, ये दोनों थिकनेस। तीसरा आता है 40 mm का। ये जो यान है 40 mm की थिकनेस वाला है, वो इस तरीके का लगेगा। चौथा आता है 50 mm का, इस तरीके का। इसका जो यान है वो बड़ा वाला होता है। इसका यूज़ आमतौर पे गार्डन वगैरह में आ, होता है। घर की अगर Balcony है उसके अंदर डालना है तो भी ये 50 mm का ग्रास ज़्यादा यूज़ होता है, क्योंकि इसका जो फील है वो थोड़ा बहुत सॉफ्ट वाला भी आता है कंपेयर टू अदर ग्रास। और दोस्तों, इसके नीचे का जो मटेरियल है इसमें सिंक वॉल आते हैं इस तरीके के, जो आप देख रहे हो। अगर पानी वगैरह इसके ऊपर गिरता है तो ये सिंक सिंक वॉल उसी लिए दिए हैं कि इसके थ्रू पानी बाहर निकल जाए और इसको डैमेज ना करे।
दोस्तों, artificial grass आता है वो बेसिकली एक आता है जर्मनी का आता है, दूसरा आता है चाइनीज़। अगर क्वालिटी वाइज कंपैरिजन करें तो चाइनीज़ जो ग्रास आता है उसकी क्वालिटी लो क्वालिटी का आता है कंपेयर टू जर्मन। चाइनीज़ के अंदर आमतौर पे कोई भी दुकानदार गारंटी वारंटी नहीं देते हैं, मगर जो जर्मन ग्रास आता है उसके अंदर आमतौर पे चार साल, पाँच साल, तीन साल उतनी गारंटी वारंटी मिलती है। जो भी गारंटी वारंटी होती है वो इसके कलर की होती है artificial grass के। दोस्तों, जब आप घर के अंदर इसको इंस्टॉल करते हो, वॉल के ऊपर इंस्टॉल करते हो, तो एक चीज़ का खास ध्यान रखना जरूरी है। जैसे कि ये जो ग्रास आप देख रहे हो, इसका जो ऊपर की तरफ इसका पूरा शेड है और इसको जब कट करके लगाते हैं तो हो सकता है दूसरा जो कट आउट होता है उसको इतना इस तरीके से उल्टा नहीं लगाना है। अगर उल्टा लगाए लगाएंगे तो दोनों का लुक चेंज हो जाएगा। आप देख सकते हो इसका जो इसका जो पूरा शेडिंग है वो नीचे की ओर है, इसका ऊपर की ओर है। तो जब आप इसको कट आउट करके लगाते हो तो इस तरीके से लगाना है ताकि इसका जो जॉइंट है वो भी दिखे नहीं और इसका जो शेडिंग है, जो लुक है वो भी आ, सेम रहे। तो ये एक चीज़ का आपको जब इंस्टॉल करते हो तब ध्यान रखना है। दोस्तों, अगर रेट की बात करें, जो 25 mm का जो ग्रास ये आता है उसका रेट होता है thirty rupees per square foot plus GST होता है। अ, अगर 35 mm का ग्रास देखें तो 35 mm का जो ग्रास है उसका रेट होता है thirty five rupees plus GST होता है। और फोर्टी एम एम का ग्रास देखें तो 40 mm का जो स्क्वायर फुट का रेट है वो फोर्टी रुपीज़ के आसपास रहता है प्लस जीएसटी रहता है। और अगर 50 mm का ग्रास देखें इस टाइप का तो इसका जो रेट है वो फिफ्टी फाइव रुपीज़ के आसपास इसका रेट रहता है पर स्क्वायर फुट का और साथ में जीएसटी भी एडिशनल लगता है। तो ये हो गई इसके रेट के बारे में बात, क्योंकि इसका रेट है वो अलग-अलग जगह पे उसकी क्वालिटी के ऊपर डिपेंड रहता है। अगर चाइनीज़ है तो इससे भी रेट थोड़ा कम होगा, अगर जर्मन है तो उससे भी थोड़ा रेट ज़्यादा हो सकता है। रेट हो सकता है कि वेरी हो कंपनी वाइज। दोस्तों, जब artificial grass लेने मार्केट में जाते हो तो कौन-कौन से सवाल पूछने हैं। एक तो यही है कि क्या इसका ग्रास यूवी कोटेड है कि नहीं है। अगर यूवी कोटेड नहीं है तो इसका जो, जो लाइट है, इसका जो कलर है वो हो सकता है कि सनलाइट के अंदर इसका कलर थोड़ा डीम हो जाए। अगर यूवी कोटेड है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, डीम होने के कोई चांसेस नहीं है। दूसरी चीज़, अ, क्या ये केमिकल लेस है कि नहीं है, क्या ये चाइल्ड फ्रेंडली है, पेट फ्रेंडली है कि नहीं है। दोस्तों, आपको artificial grass के बारे में कोई भी क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हम आपको उसका प्रॉपर रिप्लाई देंगे। Thank.